डियर स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel study with Dular में। बच्चों, हमारे देश में सबसे अधिक त्यौहार उत्सव मनाए जाते हैं। हमारे देश में अनेकों विविधताएं हैं, अलग-अलग धर्म, परंपरा, रिवाज को मानने वाले लोग रहते हैं, फिर भी सभी एक दूसरे से मिलजुल कर रहते हैं। इसका सबसे बड़ा कारण है समय-समय पर मनाए जाने वाले त्यौहार। यही हमें एक सूत्र में बांधे रखता है। तो आइए देखते हैं ये कौन सा चैप्टर है। ये Class 3 का हिंदी बुक है, चैप्टर 19 है और इस चैप्टर का नाम है दीपों का गीत। यह एक कविता है और दीपों का कविता है, दीपों से संबंधित कविता है। तो आइए देखते हैं इस कविता में क्या दिया हुआ है। गंगा तट का दीपक झलमल, सरयू तट का उत्सव कलकल, यमुना जी पर बजी बांसुरी, इनके आगे शीश झुका लो, दीपक दल की पूजा कर लो। गंगा तट का दीपक झलमल यहाँ पे बतला रहा है संध्या का समय, जब गंगा किनारे आरती होती है उस समय हजारों लाखों की संख्या में दीपक जलाए जाते हैं, इसलिए यहाँ कहा गया है गंगा तट का दीपक झलमल। जब इतने सारे दीपक गंगा के जल में दिखते हैं तो ऐसा लगता है जल रोशनी में झिलमिला रही है। ऐसा दृश्य आपको बनारस के काशी में देखने को मिल जाएगा। सरयू नदी जो अयोध्या से होकर गुजरी है उसके तट पर विशेष अवसर में लोगों का भीड़ लगता है एक त्यौहार की तरह। तो सरयू का जल कलकल कर रहा है। यमुना नदी के किनारे ही श्री कृष्ण अपनी गैया चराते हैं और बंसी बजाते हैं। जब इन नदियों की पूजा होती है तो इसके विशेष फल हमारे मन मस्तिष्क में स्वतः आ जाते हैं। इन दीपकों के समक्ष हमें शीश झुकानी चाहिए और इसकी पूजा करनी चाहिए, इसीलिए कह रहा है कि दीपक दल की पूजा कर लो। इनमें विक्रम उनका गौरव, इनमें चंद्रगुप्त का वैभव, शरद निशा मुस्काता केरव, इनके आगे शीश झुका लो, दीपक दल की पूजा कर लो। इस दीपक के लौ में महान राजा विक्रमादित्य का गौरव बसा है। इसमें महान सम्राट चंद्रगुप्त का साहस, वीरता और समृद्धि बसा हुआ है। यह जलते दीपक ऐसा लगता है जैसे शरद ऋतु के रात्रि में सफ़ेद कमल मुस्कुरा रहा है। इनके आगे हमें अपनी शीश झुकाकर प्रणाम करना चाहिए तथा इसकी पूजा करनी चाहिए। अंध का यह प्रकाश है, नन्हे सूरज वंदन कर लो, शिवा प्रताप की समाधि है, शीश झुकाकर अर्चन कर लो, दीपक दल की पूजा कर लो। जब अंधकार फैल जाता है तो दीपक ही हमारा एकमात्र सहारा होता है। जिस तरह दिन में सूर्य उगता है उसी प्रकार रात में दीपक ही हमारा नन्हा सूरज है। जिस प्रकार दीपों में चमक होती है, हमारे देश में कई महान योद्धा, महान वीर हुए हैं, उन्होंने अपनी चमक बिखेरी है। शिवाजी ने अपनी वीरता से हमारे देश को प्रकाशमय किए। उसी प्रकार महाराणा प्रताप की चमक इस दीपक की तरह है जो हमेशा उज्जवल रहेगा। इस दीपक के आगे सिर झुकाकर प्रणाम कर लो, इस दीप समूह की पूजा कर लो। राम की जय सुनाता सागर, रावण हारा कहता नागर, राम राज की यज्ञ शिखा है, नई ज्योति आंखों में भर लो, दीपक दल की पूजा कर लो।
अंतिम पार्ट में बतला रहा है कि दीपों का जो यह विशाल समूह है जो एक सागर की भांति लहरा रहा है, जो पूरे देश में प्रकाश फैला रहा है, यह यही बता रहा है कि राम की विजय हुई है, सत्य की विजय हुई है, असत्य की हार हुई है, रावण की हार हुई है। राम राज्य का आनंद, वैभव, संपन्नता इस दीपक की ज्योति ने बरकरार रखा है। यह ऋषियों के यज्ञ में जलने वाला लौ है जो सारे संसार को ऊर्जावान बनाता है। इस दीपक की महिमा को समझ लो, इसे अपने मन में, आंखों में बसा लो, इस दीप समूह की पूजा कर लो। आज भी रिवाज है कि रोज भारत की स्त्रियां अपने घर में संध्या समय दीपक जलाकर सांझ दिखाती हैं ताकि घर में सुख शांति, स्वास्थ्य और धन वैभव बना रहे। जब भी Shishu Mandir में कोई बड़ा प्रोग्राम होता है तो सर्वप्रथम दीप प्रज्वलित किया जाता है, फिर दीप से संबंधित श्लोक पढ़े जाते हैं। तो यहाँ पे यह चैप्टर समाप्त हो जाता है। आइए देखते हैं इसमें क्या क्वेश्चंस दिया हुआ है। वन नंबर में पढ़े और समझे, इसमें हिंदी शब्दार्थ दिया हुआ है, इसको पढ़कर आप याद कर लें। क्वेश्चन नंबर टू में इन शब्दों का लिंग निर्णय करें। ये जो शब्द दिया हुआ है इसको बतलाना है कि यह कौन सा स्त्रीलिंग है और कौन पुल्लिंग है। क्वेश्चन नंबर थ्री, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दें, और यह इस चैप्टर का मुख्य क्वेश्चन है। तो आइए मैं आप लोगों को इसका आंसर बना के दिखाता हूँ। यह है चैप्टर 19 का क्वेश्चन आंसर। क्वेश्चन नंबर टू में इन शब्दों का लिंग निर्णय करें, तो यहाँ पे जो शब्द स्त्रीलिंग है या पुल्लिंग है तो यहाँ पे इसको बतला दिया गया है। क्वेश्चन नंबर थ्री, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दें। दीपों की पूजा कब होती है? दीपों की पूजा दीपावली में होती है। विक्रमादित्य कौन थे? चंद्रगुप्त कौन थे? विक्रमादित्य एक महान सम्राट थे, वे अपनी ज्ञान और वीरता के लिए प्रसिद्ध थे। चंद्रगुप्त भी एक महान सम्राट थे, इन्होंने पूरे भारत को एक साम्राज्य के अधीन लाने में सफल रहे। प्रताप और शिवाजी का परिचय तो महाराणा प्रताप चित्तौड़ के महाराजा थे। इन्होंने मुगलों से कई बार युद्ध किया किंतु अकबर के आगे झुके नहीं। शिवाजी भारत के एक महानतम राजा एवं रणनीतिकार थे। इन्होंने मराठा साम्राज्य की नींव रखी। दीप में क्या जलता है, उससे क्या होता है? दीप में तेल और बाती जलता है, इससे प्रकाश होता है तथा वातावरण शुद्ध होता है। दीपावली का दीप विजय दीप क्यों है? श्री राम रावण पर विजय प्राप्त कर चौदह वर्ष बाद अयोध्या नगरी लौटे थे, इसलिए दीपावली का दीप विजय दीप कहलाता है। राम ने किस पर जय पाई थी? राम ने रावण पर अर्थात असत्य पर सत्य की विजय पाई थी। तो यहाँ पे यह चैप्टर पूरी तरह कंप्लीट हो जाता है, समाप्त हो जाता है। अगर आप लोगों को हमारे वीडियो से थोड़ा भी मदद मिलता है तो आप हमारे इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए और इसी तरह का और वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को Subscribe कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अगले चैप्टर को पढ़ने के लिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलेंगे। तो आइए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलते हैं।